नमस्कार दोस्तों, आपके अपने vedic astro life YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं मंगल के राशि परिवर्तन के बारे में। हम आपको बताएंगे कि मंगल का 23 अप्रैल को राशि परिवर्तन होने जा रहा है। मंगल आपके कुंभ राशि से निकलकर मीन राशि में जाएंगे। आपकी कुंडली में मंगल एट हाउस से निकलकर नाइन्थ हाउस में जाएंगे। तो जब मंगल का राशि परिवर्तन होगा तो आपके जीवन में किस प्रकार का प्रभाव देखने को मिल सकता है। मंगल 23 अप्रैल को राशि परिवर्तन करेंगे और 1 जून 2024 तक मीन राशि में रहेंगे। तो दोस्तों, हम आपको बताएंगे कि मंगल की दृष्टि कहाँ कहाँ जा रही है और आपको उन उन भावों से किस प्रकार के लाभ देखने को मिल सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के बटन पर क्लिक कीजिए, जिससे कि हमारी वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि इसमें कही गई बातें आपको अच्छे से और स्पष्ट समझ में आ सकें। तो आइए चलते हैं वीडियो की ओर। मंगल आपके नाइन्थ हाउस में विराजमान है और मंगल की चौथी दृष्टि आपके बारहवें भाव में जा रही है मिथुन राशि पर, और मंगल की सातवीं दृष्टि आपके थर्ड हाउस पर जा रही है और आठवीं दृष्टि आपके फोर्थ हाउस पर जा रही है। तब आइए जान लेते हैं कि आपको कैसे लाभ देखने को मिल सकते हैं जिन जिन भावों में मंगल की दृष्टि जा रही है। तो सबसे पहले बता दें कि जो कर्क राशि वाले जातक हैं वो धर्म कर्म में रुचि रखेंगे, धर्म कर्म की ओर जाएंगे, पूजा पाठ पर ज़्यादा ध्यान देने लगेंगे। और साथ ही बता दें जो स्टूडेंट है कर्क राशि वाले जातक, उनका जो हायर एजुकेशन है वो अच्छी रहने वाली है। अगर आप बाहर जाना चाहते हैं पढ़ाई के लिए तो आप बिल्कुल जा सकते हैं, यहाँ पर पूरे पूरे योग बने हुए हैं। कर्क राशि वाले जातक देखेंगे कि आपके और आपके पिता के साथ जो संबंध है वो इतना अच्छा नहीं रहने वाला है। थोड़ा सा आपके पिता के साथ नोकझोंक हो सकती है, थोड़ा सा यहाँ पर रिलेशन खराब देखने को मिलेंगे। खर्च की अधिकता रहने वाली है, मतलब कि आपके ऊपर या फिर आपका जो पैसा वो ज़्यादा से ज़्यादा खर्च होना शुरू हो जाएगा, आप ज़्यादा से ज़्यादा खर्च करेंगे। कर्क राशि वाले जातक को हॉस्पिटल के चक्कर लगाने पड़ सकते हैं, अनिद्रा की समस्या हो सकती है, तो इसलिए आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए। साथ ही बता दें कि कर्क राशि वाले जातकों का यहाँ पर विदेश यात्रा, विदेश से लाभ देखने को मिलेगा और यहाँ पर थोड़ी सी आप नींद को कम ले पाएंगे, अनिद्रा की समस्या हो सकती है। और मंगल की दृष्टि आपके थर्ड हाउस पर जा रही है तो यहाँ पर आपका साहस पराक्रम काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहने वाला है। जो कर्क राशि वाले जातक सेल्स मार्केटिंग का कार्य करते हैं उनके लिए अच्छा रहेगा। जो राइटर हैं तो उनको अपने फील्ड में अच्छी सफलता मिलेगी और कर्क राशि वाले जातक के साहस पराक्रम में वृद्धि देखने को मिलेगी। आप काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक रहेंगे और अच्छा फील भी करेंगे। तो ये चीज़ें देखने को मिल रही हैं। साथ ही बता दें कि छोटे भाई बहनों के साथ आपका जो संबंध है अच्छे देखने को मिल सकते हैं। तो कर्क राशि वाले जातक जब मंगल का राशि परिवर्तन होगा तो ये चीज़ें देखने को मिल सकती हैं आपको अपने जीवन में। तो दोस्तों, यदि आप सभी को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए।